जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं adani power के बारे में। और यार बहुत सारे लोगों का, मतलब बहुत सारे क्या, लगभग सभी लोगों का कल जो मैंने या उससे पहले भी adani power को लेकर जो वीडियो बनाई थी उसमें सिर्फ एक ही सवाल था कि adani power की डीलिस्टिंग होने वाली है तो क्या हमें उसके बाद भी शेयर के बाद शेयर में जो है पैसे लगाने चाहिए। डीलिस्टिंग होने वाली है, नहीं होने वाली, क्या पूरी खबर है, क्या पूरी डेवलपमेंट्स हैं, पूरा केस आपको मैं आज आपके सामने रखने वाला हूँ। पूरी हिस्ट्री मैंने इस चीज़ की निकाल के रखी है कि क्या-क्या डेवलपमेंट्स हुई हैं अभी तक, क्या-क्या डेवलपमेंट्स आगे होने की उम्मीद है और डीलिस्टिंग को लेकर क्या बड़ी न्यूज़, क्या बड़ी अपडेट जो हमें देखने को मिल रही है। क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में सवाल हैं। लास्ट टाइम जब इसके बारे में, adani power के बारे में जो फ्लोर प्राइस जो है वो डिसाइड किया गया था वो तैंतीस रुपये के आसपास था, चालीस रुपये के आसपास था। तो क्या इस शेयर की डीलिस्टिंग चालीस रुपये के आसपास फ्लोर प्राइस पे हो जाएगी? तो फिर शेयर धारकों का क्या होगा, क्या नहीं होगा, सभी चीज़ें हम समझेंगे। ये डीलिस्टिंग शेयर के लिए पॉजिटिव है, नेगेटिव है, वो सारी चीज़ें समझेंगे। और उसके बाद अगर इस शेयर में आगे क्या हो सकता है, क्या बड़ी मोमेंटम है। आज भी अगर आप देखें तो पाँच परसेंट का अपर सर्किट इसमें लगा हुआ है, इतना ख़राब मार्केट था उसके बावजूद भी। तो इतनी सारी चीज़ें होने के बाद भी हमें ज़बरदस्त, अ, इसमें तेज़ी देखने को मिल रही है। उसका क्या कारण है, सभी चीज़ें इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो भाई टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन करना। आज भी मैंने आप लोगों को बता दिया था, टेलीग्राम चैनल पे अपडेट कर दिया था कि यार ये जो एक शॉर्ट कवरिंग रैली आएगी, जैसे कि मैंने आपको बोला था निफ्टी की अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ तो मैंने आप लोगों को बताया था निफ्टी में कि एक शॉर्ट कवरिंग रैली आपको देखने को मिल सकती है, जो कि हमें इंट्राडे जो है वो देखने को मिली थी। और मैंने उसमें कहा था आपको उस रैली में ट्रैप नहीं होना है, सेलिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढिए, रैली में ट्रैप होने की कोशिश ना कीजिए। और उम्मीद है बहुत सारे लोग बचे होंगे उस रैली में ट्रैप होने से, क्योंकि पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास के आसपास बहुत लेके गया मार्केट को और उसके बाद उसने पूरा ठोक दिया ते चौदह हज़ार सात सौ के आसपास। तो बहुत ज़बरदस्त एक ट्रैप बनाया गया था, वहाँ पे बहुत सारे लोगों को फंसाया है, मगर टेलीग्राम पे मैंने अपडेट कर दिया था उसके बारे में। तो ये सारी चीज़ें हम टेलीग्राम पे अपडेट करते रहते हैं, तो इसके लिए ज़रूर टेलीग्राम चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा भाई, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और यार हमारे फोर्टी थाउजेंड सब्सक्राइबर की फैमिली पूरी हो गई, उन सभी लोगों का शुक्रिया। बहुत जल्द हम लोग फिफ्टी थाउजेंड होने वाले हैं, तो उसके लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा, ताकि कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो, स्पेशली आपके शेयर से जुड़ी हुई कोई भी लेटेस्ट अपडेट हो, वो आप मिस ना कर पाएँ। तो चलिए दोस्तों, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं।
अब सबसे पहले जो adani power को लेकर पूरी न्यूज़ है, पूरी अपडेट है, वो क्या है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। देखिए, सबसे पहली बड़ी चीज़ जो ये है कि adani power की जो डीलिस्टिंग है उसको लेकर ये बातें चल रही हैं, लास्ट ईयर से चल रही हैं। लास्ट ईयर जब adani power के जो शेयर्स हैं, उनकी जो adani power का जो शेयर है उसकी डीलिस्टिंग की बातें चल रही थी, उस वक्त बहुत ज़्यादा घमासान हमें देखने को मिला था। ठीक है, जब adani power की डीलिस्टिंग होने की बातें चल रही थी, बहुत सारे शेयर होल्डर्स सेबी के पास गए थे डीलिस्टिंग के खिलाफ। ठीक है, तो डीलिस्टिंग से क्या होता है, ये जो आरोप लगाया था शेयर होल्डर्स का या जो बाकी लोगों का आरोप था कि जो adani power की डीलिस्टिंग है ये आर्टिफिशियली स्टॉक प्राइस को बूस्ट करने के लिए है। तो ये सारे चीज़ें जो बोली गई थी, जो सेबी से जो है इसके खिलाफ कंप्लेंट करी गई थी। ऐसा क्यों बोला गया था? अगर आप adani power में देखें तो लास्ट वन ईयर में अगर आप देखें मार्च 2020 के जो लोज थे उससे अगर आप आज की डेट में तुलना करें adani power के प्राइस की, तो आपको 1000% से ज़्यादा की तेज़ी देखने को मिलेगी। क्यों मिलेगी? देखिए, डीलिस्टिंग के बाद जब रीलिस्टिंग होती है, आपने देखा होगा आलोक इंडस्ट्रीज़ में भी यही किया गया था, नीचे के प्राइस में उसकी डीलिस्टिंग करी गई थी। डीलिस्टिंग करने के बाद उसकी जब रीलिस्टिंग हुई थी तो इसमें ज़बरदस्त तेज़ी हमें देखने को मिली थी। तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं डीलिस्टिंग रीलिस्टिंग में। अब इसमें क्या गया था, सेबी ने बोला था कि भाई उन्हें आम, अगर आप इस रिपोर्ट को ध्यान से पढ़ें जो कि adani power के डीलिस्टिंग को लेकर दी गई थी, उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि adani power का जो आईपीओ आया था वो 2009 में आया था और इशू प्राइस 100 रुपये पर शेयर था। 38 के प्राइस पर इसकी डीलिस्टिंग करने की बातें चल रही थी। प्राइस उससे भी लो अगर आप बोलें तो उससे भी लोअर प्राइस पर डीलिस्टिंग की बातें चल रही थी 33 35 पर। लास्ट ईयर की मैं आपको यहाँ पे बात बता रहा हूँ, पूरा अच्छे से समझाऊंगा मैं, पूरा आपको डिटेल दूंगा क्या बातें चल रही हैं और डीलिस्टिंग कब होने वाली है उसको लेकर भी कुछ क्या अपडेट आया है वो भी मैं आपको दूंगा। देखिए, इसके ऊपर जो है सेबी में जो कंप्लेंट करी थी इन्वेस्टर्स ने, वो ये बोला था कि आईपीओ के प्राइस से अगर आप देखें तो 60% की गिरावट हमें देखने को मिली है शेयर के प्राइस में। तो इस वजह से जो इन्वेस्टर्स हैं उनके साथ एक धोखा टाइप हुआ है। आईपीओ में ऊपर के लेवल पे इन लोगों को जो है खरीदवा दिया गया ये शेयर, और अगर अब ये लोग डीलिस्टिंग कर देंगे तो इनके साथ धोखा होगा, क्योंकि डीलिस्टिंग वाले शेयर आपके किसी भी काम के नहीं रहते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ अगर आप देखें तो प्रमोटर्स ने ऐसा क्यों किया कि ये लोग क्यों सोचते हैं, अगर एक्सपर्ट्स की माने तो इनके हिसाब से प्रमोटर ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि डीलिस्टिंग करने से कोविड नाइन्टीन के टाइम में, ये कोविड नाइन्टीन के टाइम की बातें चल रही हैं, वहाँ पे वैल्यूएशन में जो करेक्शन है वो हमें देखने को मिलता। तो वैल्यूएशन में ऊपर नीचे की चीज़ें हमें देखने को मिलती, बहुत सारी चीज़ें हमें इसमें चेंज होती हुई दिखती। मार्केट कैप की अगर बात करें वो चेंज होता। अगर आप देखें मार्केट कैप जो 38,800 करोड़ था उस वक्त, वो डीलिस्टिंग प्राइस पे अगर ये लोग लेके आते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन इनका बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, ठीक है।
तो ये बहुत सारी चीज़ें इन जो adani power का ग्रुप है इसके द्वारा करने की कोशिश करी जा रही थी। अब इसका क्या अंजाम निकला, क्या हुआ? देखिए, अंजाम की बात करें तो लास्ट हमें जो अपडेट मिली थी adani power के डीलिस्टिंग को लेकर, वो मिली थी adani power का जो रिजल्ट आया था उसमें उन्होंने बोला था, जो Q2 के रिजल्ट्स थे उन्होंने बोला था कि डीलिस्ट बाय मार्च 2021, मतलब मार्च 2021 में adani power का शेयर जो है वो डीलिस्ट हो जाएगा। अब डीलिस्ट होने की क्या प्रक्रिया रहती है, डीलिस्ट होने में आ, क्या चीज़ें रहती है वो मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, डीलिस्ट अगर किसी भी कंपनी को अपने शेयर्स को करना होता है, जैसे कि आलोक इंडस्ट्रीज़ की डीलिस्टिंग हुई थी, उसके बाद रीलिस्टिंग हुई थी, उसको सबसे पहले बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट जो होती है वहाँ पे नोट देना पड़ता है। नोट मतलब एक नोटिफिकेशन देना पड़ता है। अगर बिना नोटिफिकेशन के आप बीएसई की वेबसाइट पे बिना नोटिफिकेशन के आप लोग जो शेयर्स की डीलिस्टिंग है वो नहीं कर सकते। ऑफिशियल वेबसाइट पे डीलिस्टिंग का नोटिफिकेशन आना चाहिए। देखिए, ये बीएसई की ऑफिशियल वेबसाइट है जो मैंने आपके सामने खोली हुई है, और अगर मैं यहाँ पे नोटिफिकेशन, कॉर्पोरेट टॉक्स, अनाउंसमेंट्स में जाता हूँ तो मेरे को लेटेस्ट कोई भी डीलिस्टिंग की अपडेट नहीं मिल रही है। लास्ट अपडेट अगर आप देखें तो फाइनेंशियल रिजल्ट्स थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 की मेरे को देखने को मिल रही है। उसके अलावा कोई भी मेरे को डीलिस्टिंग का ना ही कोई अपडेट देखने को मिल रहा है, ना ही कोई अगर आप देखें कोई नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है। तो अभी के लिए देखिए, अभी भी मार्च में तेरह दिन बाकी है, तो आपको थोड़ा कॉशियस होने की बिल्कुल ज़रूरत है, क्योंकि मैं बार बार बोल रहा हूँ जो ये स्टॉक ऑपरेटर ड्रिवन है, आप लोगों को इन स्टॉक्स में जल्द से जल्द मुनाफा बांधने की आदत डालनी पड़ेगी, क्योंकि अगर ये लोअर सर्किट मारता गया तो आप लोग बेच नहीं पाएंगे इन शेयर्स को, फंस जाएंगे, ट्रैप हो सकते हैं, और उसके बाद ये स्टॉक डीलिस्ट भी हो सकता है। रीलिस्टिंग कब होगी, किस प्राइस पे होगी, हमें इस बात की कोई अभी खबर नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है, थोड़ा बहुत आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, क्योंकि अभी भी तेरह दिन है और कंपनी की तरफ से कोई भी अपडेट नहीं दिया जा रहा है डीलिस्टिंग को लेकर। क्या पूरा प्रोसेस होगा, क्या शेयरधारकों के जो हित है उनकी देखभाल की जाएगी, उन्हें देखा जाएगा नहीं देखा जाएगा, ये सारी चीज़ें हमें नहीं दिखाई दे रही हैं। यही चीज़ हमें अगर उन्हें नोटिफिकेशन देना होता या जो डीलिस्टिंग होनी होती adani power की, तो अभी तक नोटिफिकेशन आ जानी चाहिए थी। तो मेरे हिसाब से जो डीलिस्टिंग है वो डिलेड हो चुकी है। मुझे नहीं लगता मार्च में ये डीलिस्टिंग होगी। अगर होगी तो एक से दो दिन में आपको बहुत जल्द नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो इसके लिए ज़रूर भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो। मेरे को अभी कहीं भी कोई अपडेट नहीं मिला है, मैं आप लोगों के लिए जितना मैंने ढूंढ ढूंढ सकता था मैंने ढूंढा, कोई अपडेट नहीं है ऑफिशियली कि adani power की डीलिस्टिंग अभी हो रही है। तो मार्च में नहीं होती दिख रही adani power की डीलिस्टिंग। अब क्या अपडेट एक और आई है, एक अपडेट नहीं हमें आज देखने को मिली है कि adani power ने 1.2 गीगावाट के विंड पावर बाइंड्स की जो है आ, वो एक बोली जो है जीती थी। कल कल भी ये अपडेट मैंने आपको दिया था, मगर इसकी फाइनल रिपोर्ट जो है आज हमारे सामने आती हुई दिखाई दी है। दूसरी चीज़ अगर आप देखें जो बहुत इंटरेस्टिंग है कि adani power में जो पैटर्न का ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है, मन अगर आप वीकली चार्ट में देखें तो ये 12 साल का जो सबसे बड़ा ब्रेकआउट जिसे मैं बोल रहा था वो हो चुका है और इसका पहला टारगेट एटलीस्ट ये टारगेट आपको 95 तक जाता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, 95 तक जाता हुआ दिखाई देगा। मगर एक चीज़ याद रखिएगा, अगर डीलिस्टिंग की कोई भी खबर आती है तो आपको बड़ी गिरावट इस स्टॉक में देखने को मिल सकती है, तो थोड़ा संभल के ट्रेड कीजिएगा। ठीक है, थोड़ा संभल के ट्रेड कीजिएगा और रेगुलर प्रॉफिट बुकिंग करते रहिएगा, क्योंकि ये स्टॉक ऑपरेटर ड्रिवन है। पाँच परसेंट के अपर सर्किट वाले जितने भी स्टॉक होते हैं उनमें ऑपरेटर की बहुत ज़्यादा पावर होती है, वहाँ पे वो कहीं भी कभी भी घुमा देता है स्टॉक। इसीलिए मैं बोलता हूँ प्रॉफिट बुकिंग रेगुलर आप adani power में करते रहिए और कोई भी लेटेस्ट अपडेट होगी स्पेशली डीलिस्टिंग से रिलेटेड वो मैं आपको आप चैनल पे प्रोवाइड करा दूंगा। अभी मेरे हिसाब से मार्च की डीलिस्टिंग डिलेड हो चुकी है। दोस्तों वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा भाई, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।